हेलो दोस्तों, तो आज हम देखने जा रहे हैं यूपीएससी और एमपीएससी के लिए जो English grammar का चयन किया गया है उन बातों को। और आज का हमारा टॉपिक है बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है, दैट इज कुछ वर्ब्स हम देखने जा रहे हैं। मैंने इससे पहले भी कहा था कि किन्हीं भी वर्ब्स को अगर आप एक बार समझ लेते हो तो फिर आपको ज़िंदगी में कभी भी English grammar को लेकर कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहेगी। ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। दैट वर्ब को तो मैं मिस अपने तौर पर, मेरी समझ, मेरी अंडरस्टैंडिंग के तौर पर इसे सोल मानता हूँ। Soul of English language learning, soul of English grammar. अब ऐसा क्यों कहता हूँ तो इसके पीछे बहुत ही खास वजह है, वो वजह मैं आपको इन बिटवीन बताते रहूंगा। तो वर्ब्स, ऐसे वर्ब्स हम देखने जा रहे हैं जो एक्सप्रेस करते हैं फ्यूचर टेंस को, फ्यूचर को एक्सप्रेस करते हैं, भविष्य काल को जो बताते हैं, ऐसे वर्ब्स को हम verbsexpressingfuture ये कहते हैं। तो किस तरीके से किया जा सकता है, लेट अस सी। पहले तो हमको बहुत ही सिंपल तरीके से पता है, ऑलरेडी हम जानते हैं कि विल और शैल ये बहुत ही आम तौर पर यूज किए जाने वाले फॉर्म्स हैं to express the future indefinite. जैसे कि the going to form, present continuous form, simple present form. तो देखते हैं कि किस तरीके से ये सारी बातें बनेगी। No, simple futurity can be expressed by the following forms. तो एक, दो, तीन और चार, ये चार फॉर्म्स के तहत हम फ्यूचरिटी को बता सकते हैं। फ्यूचरिटी का मतलब है कल, इसके बाद, फ्यूचर। नो, सो विल और शैल के जरिए हम बता सकते हैं। हमें पता है I will go, I will teach you tomorrow the modal auxiliaries, we shall learn this and that. हम ये करेंगे, हम ऐसा, आ, कहेंगे, हम यहाँ जाएंगे, हम इन बातों को सीखेंगे, हम एक्सरसाइज करेंगे। इन सब बातों को लेकर हम विल और शैल के फॉर्म में बात करते हैं। Then another is the thing, the going to form. The going to form का मतलब होता है जब किन्हीं बातों को अगर स्केड्यूल्ड कर दिया जाता है, no, once they are scheduled, जो बातें स्केड्यूल्ड होती है, फिक्स होती है, तो generally no is going to, I am going to का मतलब प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर बी गोइंग टू का मतलब होता है फ्यूचरिटी को एक्सप्रेस करने वाला सेंटेंस बन जाता है। जैसे कि I am going to meet my friends tomorrow, in the morning, means मेरा स्केड्यूल फिक्स है, और we are going to enjoy our holidays the next summer in, uh, Kashmir. तो we are going to, I am going to, we are going to learn, हम सीखने जा रहे हैं। So we are not actually doing that work, we are going to do that work. So that is called the futurity. Present continuous tense, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस होने के बाद भी हम इसे, अ, फ्यूचरिटी के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, देन सिंपल प्रेजेंट टेंस के तौर पर भी किस तरीके से इसका इस्तेमाल होता है ये हमें देखना पड़ेगा। The first thing we are going to see that is what's a positive, I, we, I और वी, विल और शैल। जैसे मैं क्या कह सकता हूँ, आई विल गो देयर और I shall wait for you in the evening. No, evening itself is a future word. अब अगर दोपहर है तो I shall wait for you in the evening, मैं शाम में तुम्हारा इंतजार करूंगा। I shall wait for you in the evening. You know, देखिए मैं आपको एक बार बहुत खास तरीके से बता देना चाहता हूँ कि अगर आपको सही माने में English पर महारत हासिल करनी है, आपको अगर सही में लिंग्विस्टिक कंपिटेंस को ले लेना है, तो बहुत ज़रूरी है कि छोटी-छोटी बातों को आप कंपेयर करना सीखें। नो, गो कंपेयरिंग, क्या आप इन्हें कंपेयर करें। नो, जैसे ही आप कंपेयर करते हो तो आपकी समझ में आता है। So what kind of comparison I expect from you, a very simple kind of comparison, that is what say, uh, मैं जाना चाहूंगा यहाँ पर, no, that I shall wait का मतलब एक होता है, no, I shall wait for you in the evening, and I wait का मतलब दूसरा होता है, आई वेटेड का मतलब तीसरा होता है, आई हैव बीन वेटिंग का मतलब चौथा होता है, आई विल बी वेटिंग का मतलब पांचवा होता है, आई हैड वेटेड का मतलब छठा होता है। नो, तो मैंने पहले ही कहा कि why verb is the soul, क्योंकि इसके साथ जुड़कर बहुत सारी बातें आती है और जितनी बातें आती जाती है उतना उसका मतलब बदलते जाता है और हमारे दिमाग में एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो जाता है, software of comparing and contrasting. Compare करते हैं और कॉन्ट्रास्ट भी करते हैं। नो, तो इस तरीके से I shall wait for you in the evening और the office will remain open tomorrow, कल ऑफिस खुला रहेगा, रहेगा, जाऊंगा, मिलूंगा, देखूंगा, खेलूंगा, नो, इंतजार करूंगा, सिखाऊंगा, सीखूंगा, देखेंगे।
No, that is what the, uh, use of will and shall in the positive form. No, positive form में रूट वर्ब के साथ आता है। Now again this is a very important point. आप छोटी-छोटी बातों की तरफ ध्यान दें जब आप एक बड़ी एग्जाम की तरफ जा रहे हो, बड़ी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। So what I expect from you, a very simple thing. No, root form है, सॉरी, oh, ये हो गया रूट फॉर्म। नो, ये शैल और विल किसके साथ जाएगा? Shall and will will go with the root form. No, root form of the verb. Root form का मतलब होता है the first form of the verb. तो क्या है first form of the verb? Here हम देख रहे हैं wait is the first form. इसका सेकंड फॉर्म क्या है फिर? Second form of wait is waited, correct? Third form of verb wait is then waited, that is past participle, and the present participle of, uh, wait is waiting. इन चार हिस्सों में वेट बढ़ जाता है। So what we are going for, we are going for the root form of wait. No, the root form of wait with will and shall in order to express the future tense. Future tense को समझने के लिए आपको इस विल और शैल के साथ रूट फॉर्म को इस्तेमाल करना है इन पॉजिटिव सेंस। अब पॉजिटिव सेंस के साथ आता है नेगेटिव सेंस, क्योंकि चीजें, क्योंकि बातें हमेशा सीखी जाती है in the binary opposition. No, कोई भी चीज हो दुनिया में वो कभी एक नहीं होती है, एक के साथ हमेशा दो होता है। मतलब क्या होता है, opposite thing is always there. So जहां पर पॉजिटिव है वहां पर नेगेटिव भी रहेगा ही रहेगा। फितरत है हमारी, ह्यूमन टेंडेंसीज है हमारी। तो what is that? I shall not, I will not, you, he, she, it, they will not. No, ये आई के साथ आप शैल लगा सकते हो, वी के साथ भी आप शैल लगा सकते हो, राइट? लेकिन यू, ही, शी, इट और दे के साथ आपको विल ही लगाना पड़ता है। अब शैल का ज्यादा इस्तेमाल नहीं होता है। So I will not wait for you in the evening. Same sentence, you can take the same sentence to, uh, grow your understanding, to increase and enrich your comprehension of language. आपकी भाषा की समझ को समझने के लिए आप एक ही सेंटेंस को अलग-अलग तरीके से मोड़ सकते हो, बना सकते हो। यहाँ पर सेंटेंस दिया गया है, I will wait for you in the, sorry, I will not wait for you in the evening और the office will not remain, uh, open tomorrow. The same sentences we have taken, only the addition of not is there, the negation, the negative word not is taken and the sentence has become a negative sentence as such. आगे बढ़ते हैं, then we shall go for the usage, uh, of Will and shall is to denote the events which are not influenced by intention, willingness or probability. Here personal element does not come into picture. Tomorrow will be Tuesday. This part won't fit in the machine. How long will the work take? तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि इसका यूसेज क्या है, विल और shall is used to denote the events. कुछ इवेंट्स को डिनोट करते हैं, नो, to, to denote the events. कैसे events? Which are not influenced by intention. किसी इंटेंशन से प्रभावित होकर ये इवेंट्स नहीं हुई हैं। विलिंगनेस और प्रोबेबिलिटी, ना इंटेंशन है, ना विलिंगनेस है, ना कोई प्रोबेबिलिटी है। Here personal element does not come into picture. No, ये जो बातें हैं कौन सी? Intention is a personal element, willingness is a personal element and probability is also the personal assumption. ये बिल्कुल भी पिक्चर में नहीं आते। जैसे टुमारो विल बी ट्यूसडे, इसमें कोई इंटेंशन किसी का नहीं है, ना ही किसी का विलिंगनेस है और ना ही किसी का कोई प्रोबेबिलिटी के तौर पर। This is a fact, tomorrow will be Tuesday, this part won't fit in the machine. ये जो पार्ट है, कोई पार्ट लिया है और ये पार्ट मशीन में फिट नहीं बैठेगा, तो इसमें किसी का कोई इंटेंशन नहीं है कि बैठने के बाद भी कोई बिठा नहीं रहा है। Not like this, that is a fact कि this part won't fit in the machine. और how long will the work take, इस काम को इतने कितना टाइम लगेगा, नो। इसमें दो बातें हैं लेकिन कि कोई काम को कम टाइम लगता है फिर भी लोग ज़्यादा टाइम ले सकते हैं इंटेंशनली, लेकिन कभी-कभी कोई ऐसे काम होते हैं जो उस वक्त में उतने टाइम में ही हो सकते हैं। So these are the sentences using this will and shall, जहां पर कोई पर्सनल एलिमेंट काम नहीं कर रहा है, कोई इन्फ्लुएंस नहीं हो रहा है विद द इंटेंशन और विलिंगनेस और हमारी प्रोबेबिलिटी के साथ। देखिए ये बहुत अहम बात है क्योंकि ये जिस टाइप का ग्रामर है pal and Suri का, this grammar is not for the very basic learners, no, those who are learning very basic things. This is a grammar for some higher type of examinations, particularly and very especially the competitive examinations. और कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस होने की वजह से ये जो विल और शैल को लेकर इतनी खास करके डिटेल में बातें यहाँ पर की जा रही है। Another is the thing, we use I will if you decide to do something at the time of speaking. Means जब मैं बात कर रहा हूँ तभी अगर मैंने कुछ डिसाइड कर लिया है at the time of speaking, क्या कहा है मैंने यहाँ पर, at the time of speaking, मैं जब बात कर रहा हूँ, अभी मैं बात कर रहा हूँ आपसे और अभी मैंने कुछ डिसाइड कर लिया, तो what I will say, I don't have any money, don't worry, I will give you some. If my friend says to me, मेरा दोस्त मुझसे कहता, कहता है, अरे यार I don't have any money, मेरे पास पैसा नहीं है, कुछ पैसा नहीं है। तो उसी वक्त उसकी बात सुनते हुए जब मैं बात कर रहा हूँ तो मैंने डिसाइड कर लिया, what I have decided, don't worry, don't worry, I will give you some, I will give you some, मैं तुम्हें कुछ पैसे दे दूंगा। ये I will give you some कैसे आया है? How this I will give has come here, this I will give has come here because ये डिसाइड किया गया है। कब डिसाइड किया गया है? At the time of speaking. जब बात वो स्पीकर कर रहा है तभी ये बात वो कह रहा है। What shall we do if the school bus does not turn up, we will hire a cab to go to the school. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ना, आप इस पर ध्यान देना। This is very contextual talk, this is a conversation actually. Conversation में मैं जब बात कर रहा हूँ आपसे, no, my friend is saying that, uh, what shall we do if the school bus does not turn up, school bus नहीं आया तो हम क्या करेंगे? तो दूसरा वाला कहता है we will hire a cab to go to the school. We will hire, ये कब तय हुआ? We will hire, we will hire ये हमारा सेंटेंस है, right? We will hire is our sentence. I write somewhere, okay, I write here, we will hire a cab to go to the school, correct? Sorry, yeah, there is some problem with the pen, no problem. So we will hire a cab. तो we will hire is our sentence. ये we will hire कब आया है? At the time of speaking. तो जो भी grammar के रूल्स होते हैं, जो भी grammar के रूल्स बनते हैं, वो रूल्स होते हैं वेरी कॉन्वर्सेशनल एक्चुअली, नो। तो इस तरीके से आपको देखना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, let us see, uh, to express the speaker's view. Speaker जब अपना व्यू बताने की कोशिश करते हैं तब भी हम, uh, we often use, uh, the, uh, word as will. जैसे in these sentences we often use I think, I don't think, I am sure, I hope, I wonder. No, ये सारे जो वर्ड्स है we often use I think, मुझे लगता है, मैं सोचता हूँ, I don't think, मुझे नहीं लगता, I am sure, मैं श्योर हूँ, you know, I hope and I wonder. These are the words, these words express the speaker's opinion or the point of view or the speaker's opinion.
तो ऐसे जब स्पीकर अपना ओपिनियन देता है, स्पीकर अपने व्यू को बताता है, तब कहा जाता है आई होप। जैसे देखो यहाँ पर क्या लिया गया, I hope your throat will get better tomorrow. I hope your throat will get better tomorrow. मुझे लगता है तुम्हारा थ्रोट कल ठीक हो जाएगा। I don't think she will repeat this mistake. No, so this is what the use of will here, because the sentence is the speaker's view. इस तरीके से आपको, अ, जाना चाहिए। Let us go a little further और फिर हम देखते हैं कि, अ, इसके यूजेस के साथ साथ will you pass that, sorry, या to promise to do something. तीसरी बात है, जब हम किसी को प्रॉमिस करते हैं तब भी हम विल का और शैल का इस्तेमाल करते हैं। जैसे let us see, to ask somebody to do something, जैसे देखते हैं will you pass the umbrella to me, किसी को कुछ not only promise but if you want somebody to do something for you, that time भी you can use this will. Will you pass that umbrella to me, will you get me a glass of water please, you know, और, uh, shall I and, uh, shall we are used to make off-, offers और suggestions. No, offers और सजेशंस के लिए शल आई और शल वी का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे shall I explain the route to you, shall I explain the route to you, no, shall I explain the route to you, और shall we send the letters by speed post. So what is this? One is the offer and the other is the suggestion. Shall I explain the route is the offer and shall we send these letters by speed post is a suggestion. तो इस तरीके से हम जा सकते हैं। Tomorrow we shall see the going to form. Going to form को हम कल देखेंगे और जानेंगे कि किस तरीके से ये English grammar है जो बहुत ही, अ, लॉजिकल है, बहुत ही सुंदर है। अगर आप इस भाषा के ऊपर अच्छी तरीके से, अ, प्रोफिशिएंसी पा लेते हो, लिंग्विस्टिक कंपिटेंस हासिल कर लेते हो, तो believe me that your studies become very simple for you. So wish you very good luck for your studies, whatever kind of you are doing, your competitive examinations and all, and we shall go for the next tomorrow. Thank you very much. Keep studying. Wish you all the best.